बोलो हरिवंश महापुराण की जय। कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। वैशंपायन ऋषि कहते हैं कि हे राजन, भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि हे उद्धव, आत्मा के विषय में वृद्ध और मुक्ति का भेद सत्तात्मक गणों पे पड़े होता है। बंधन और मोक्ष करने वाली अविद्या होती है, विद्या और अविद्या, ये दोनों मेरी शक्तियां हैं। जब तक मैं अविद्या को प्रेरित करता हूँ तभी तक जीव का बंधन है। जब विद्या को प्रेरित करता हूँ तब जीव का मोक्ष हो जाता है। इसलिए अनादिकाल से मेरे अंशभूत जीव के बंध और मोक्ष की व्यवस्था चली आ रही है। ये सब मिथ्या है। इन दोनों की विलक्षणता सुनो। बंधन में जीव मुक्त ईश्वर दोनों में परस्पर विरुद्ध धर्म वाले होते हैं। एक ही शरीर में नियम नियंता के रूप में रहते हैं। स्वयं अपना ईश्वर का ज्ञान न रखने वाला जीव सुख दुख कर्मों के फलों को भोगता है, दुखी रहता है। जब तक इंसान दुखी रहता है तब तक उसे पता नहीं होता कि उसकी आत्मा के साथ साथ ईश्वर भी उसके हृदय के अंदर ही विराजमान है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, उसे अपने स्वरूप का ज्ञान नहीं होता तब तक वो कर्मों का फल भोगता है। जब ईश्वर सर्वथा साक्षी मात्र रह करके मेरे साथ हैं ऐसा आ जाता है तो गलत कर्म नहीं करता और ना ही कर्मों का फल भोगता है। इसलिए उसे अपना और अपने अंशभूत जीव का भी ज्ञान रहता है। अविद्या से ग्रस्त होकर के जीव नित्य बंधन में है और विद्या युक्त ईश्वर नित्य मुक्त है। जीवन मुक्त पुरुष में शरीर में रहते हुए शरीर ही नहीं है। ठीक वैसे ही स्वप्न में जगा हुआ पुरुष स्वप्न में जो स्वप्न का शरीर है उसे मानता है, परंतु जैसे ही जागता है उसे पता चलता है स्वप्न में सब झूठा था। इसलिए स्वप्न दृष्टा अपने को स्वप्नगत शरीर मान बैठता है। ज्ञानी पुरुष इंद्रियों के द्वारा विषयों का निग्रह करने पर अहंकार नहीं करता और ना ही उसे विकार होता है। अज्ञानी पुरुष प्रत्येक कर्म में कर्तव्य का अभिमान करके बंधन को प्राप्त होता है। यही दोनों का भेद है। संसार में ज्ञानी मोक्ष की ज्ञानी पुरुष की मुख्य पहचान यही है कि चंदन लगाने वाले और कांटे चुभोने वाले दोनों को समान दृष्टि से देखता है। उसे सुख में दुख में ना खुशी होती है ना दुख होता है। ज्ञानी पुरुष कभी किसी की निंदा नहीं करता और ना ही किसी की स्तुति करता है, ना कभी किसी को अपने पांडित्य का परिचय देता है। वो विद्वान होते हुए भी संसार में मूर्ख के समान नाना रूपों में विचरता है। हे उद्धव, मुख्य पुरुष के असाधारण लक्षण बताए गए हैं। परम गिन, परम ब्रह्म का ज्ञान प्राप्त नहीं कर सका, उसका जीवन व्यर्थ है। इसलिए जिसकी जिव्या विष की सृष्टि करने वाले भगवान के चित्रों का गान नहीं करती, भगवान की मंगलमय लीलाओं का वर्णन नहीं करती, ऐसी निष्कल जिव्या धारण योग्य नहीं है, बंध्या स्त्री के समान है। ऐसा विचार करके विवेकी पुरुष देवाभ्यास त्याग करके हमारे स्वरूप को मन में स्थिर करे, इसमें असमर्थ हो। यत करोसि यदिष्यामि, इसके अनुसार अपने सारे कर्म मुझे अर्पण कर दे। सत्संग में जाकर के हमारी पवित्र कथाओं का श्रवण करे, जिससे शरीर की भक्ति का प्रादुर्भाव होता है। समय समय पर हमारे जन्म कर्मों का उत्सव का अन्वय करें। मेरी प्रसन्नता के हेतु धर्म नित्य नैमित्तिक कर्मों का अनुष्ठान करें। ब्राह्मणों को अन्न वस्त्र भूषणों का दान करें और समूह में नियत धन का संचय करें। इस प्रकार धर्माचरण करने वाले प्राणी को मेरी निश्चल भक्ति प्राप्त होती है, जिसके सहारे बड़ी सरलता से मुझे प्राप्त कर लेता है। उद्धव ने कहा, भगवान, आपने बताया कि सत्संग से मेरी भक्ति प्राप्त होती है, ऐसी दशा में आपके मत में सत्पुरुष कौन है? कौन सी भक्ति आप में युक्त उपयुक्त है? भगवान ने कहा, जो दयालु, द्वेष रहित, सहनशील, शांत स्वभाव मुझमें भक्ति रखता है, वही उत्तम कोटि का साधु है। जो वृद्ध एकादशी का उपवास, कृष्ण पक्षी एकादशी का उपवास, अन्न नैवेद्य, श्राद्धाद, भक्ति विरुद्ध धर्मों को त्याग करके मेरा भजन करता है, वो भी उत्तम साधु है। मेरी भक्ति के लक्षण सुनो। मेरी प्रतिमा मेरे भक्तों की श्रद्धा भक्ति से दर्शन पूजन करे, प्रतिदिन पुराणों की कथा श्रवण करे, मेरे मंदिर में यथा समय परब परब पर उत्सव करे, नियम से एकादशी व्रत का पालन करे, उस दिन अन्न का त्याग कर दे। अगर उसमें असमर्थ है तो फलार कर लेवे, परंतु व्रत भंग नहीं करना चाहिए। वैदिक मंत्रों से हमारी मूर्ति की स्थापना करे, दंभ न करे, दूसरे देवताओं को निवेदित अन्न या दीपक मुझे निवेदित ना करे। भगवत प्रसाद से ही पितरों का पूजन करें। अन्न या जल जब तक ग्रहण नहीं करे, जब तक मुझे भोग ना लगाए।
जो भी अपनी प्रिय वस्तु और श्रद्धा पूर्वक मुझे अर्पित करे, सूर्य, अग्नि, गौ, ब्राह्मण मेरे भक्तों का प्रतिदिन पूजन करे, शिव और विष्णु दोनों में भेद ना करें। हे उद्धव, सत्संग और भक्ति से बढ़कर के मेरी प्राप्ति का दूसरा साधन नहीं है। मैं और भी कुछ रहस्य तुम्हें बताता हूँ। हे उद्धव, नारोजति माम योगो ना साख्यम धर्म एव च। जिस प्रकार कुसंग को छुड़ाने वाला सत्संग मुझे वशीभूत कर लेता है, उसी प्रकार योग, साक्ष्य, धर्म, अहिंसा, वेदपात, तप, संन्यास, इष्ट, अग्निहोत्र, दक्षिणा, दान इनके द्वारा मुझे प्राप्त करे। सत्संग के प्रभाव से वृतासुर, प्रहलाद, बलि, विभीषण अनेक दैत्य भी मुझे प्राप्त कर चुके हैं। यज्ञ पत्नियां, ब्रज की गोपियां, जिन्होंने ना शास्त्र पढ़े, ना महापुरुषों की सेवा करी, ना व्रत तपस्या करी, केवल सत्संग करके मुझे प्राप्त कर सकी हैं। इसलिए हे उद्धव, सबको चेतन करने वाला जीव ईश्वर सर्वप्रथम वाणी के रूप में प्रत्यक्ष रूप से अभिव्यक्त होता है। मैं ही सभी प्राणियों के अंदर अपनी शक्ति से विराजमान रहता हूँ। हे उद्धव, मेरा ध्यान योग के द्वारा पूजन करें। कथ बिना रोम हर्षम द्रवताम चेतसा बिना। जब तक भक्ति से शरीर में रोमांच ना हो, तब तक जो चित्त द्रवीभूत ना हो, नेत्रों से आंसू ना आ जाएं, तब तक मनुष्य के अंतकरण का पाप मल नहीं धुल सकता। मेरी मंगल में दिव्य लीलाओं का श्रवण करके जिसकी वाणी गदगद हो जाती है, हृदय द्रवीभूत हो जाता है, भक्ति के आवेश में आकर के कभी रोता है, कभी हंसता है, कभी लोक लज्जा त्याग करके नाचने गाने लगता है। ऐसा मेरा भक्त संपूर्ण ब्रह्मांड को पवित्र कर देता है। जैसे मनुष्य जूने से बर्तन मांज करके साफ करता है, वैसे साधक गण मेरी गुणमयी कथाओं के श्रवण और कीर्तन जूने के समान वासनाओं को दूर करके अंतकरण को स्वस्थ कर लेते हैं। उसमें मेरा सूक्ष्म रूप स्पष्ट दिखाई पड़ने लगता है। जैसे अंजन लगाने से नेत्रों का दोष दूर होता है, विषयों का चिंतन करने से वासना रहित मुझ में लीन नहीं होता। इसलिए विषयों का चिंतन त्याग देना चाहिए, मेरा ध्यान करना चाहिए। योगी पुरुष जब मेरे स्वरूप को धारण कर लेते हैं, स्थिर चित्त कर लेते हैं, तो सिद्धियां नाना प्रकार की आकर के उसे लुभाती हैं, पर उनके प्रलोभन में ना फंसे।
मेरे भक्त को अणिमा लघिमा प्राप्ति प्राक्यम महिमा तथा स्तावसता चेव तथा कामा विषायता। अणिमा सिद्धि, लघिमा, ये सभी सिद्धियाँ आकर के उससे कहती हैं कि तू हमें अपना ले, परंतु मेरा भक्त इन सबको ठुकरा देता है। हे उद्धव, ब्रह्मचारी तप और भोजन करते समय मौन रहे। इसके साथ में ब्रह्मचर्य का पालन करे, सत्यवादी हो, क्रोध को काबू में रखे, गुरु के आदेश पर आपत्ति करने वाला नरक को जाता, इसलिए गुरु के आदेश को हमेशा माने। इस तरह से हमेशा मेरी भक्ति करने वाला गृहस्थी पुरुष भी हो, वो भी मुझे प्राप्त कर लेता है। हे उद्धव, मेरे भक्तों का श्रद्धा भक्ति से पूजन करे, प्राणी मात्र में भावना रहे, किसी से ईर्ष्या द्वेष न करे, यज्ञ जप तप व्रत दान जो भी सत्कर्म कर सके, यहाँ तक कि अपना शरीर भी मुझे अर्पण कर देवे। शरीर का अर्थ होता है कि अपना शरीर मेरी सेवा में लगा के रखे। मेरे निमित्त किया गया पाप भी धर्म हो जाता है। अगर मेरा भक्त मेरी सेवा करते हुए उसे पाप भी होता है, उसे भी मैं पुण्य में परिवर्तित कर देता हूँ। इसलिए सब कुछ मुझे अर्पण कर देवे। विवेकी पुरुष प्रपंच त्याग करके वह ज्ञान मेरी भक्ति प्राप्त सरलता से कर लेता है। सर्वप्रथम मेरी मंगलमय कथा सुनने का अभ्यास करना चाहिए। मंदिरों में जाकर के मेरी मूर्ति के सामने साष्टांग प्रणाम करें। थोड़ा सा समय निकाल करके प्रतिदिन मेरे, प्रतिदिन नियम से मेरे नामों का कीर्तन करें। साष्टांग प्रणाम अवश्य करना चाहिए। और बिना सत्संग के बिन हरि कृपा मिले नहीं संता, सतसंगत संसत करे अंता। बिना सत्संग के हरि की कृपा नहीं मिलती और बिना हरि की कृपा के सत्संग प्राप्त नहीं होता है। अगर आप सत्संग प्राप्त करने लग गए हैं तो समझ लीजिए प्रभु की कृपा आपके ऊपर होने लगी है। कर्म योग की सब प्रथम है, कर्म करना चाहिए। कर्म योगी पुरुष स्वर्ग नरक में नहीं जाता, वो विशुद्ध ज्ञान और भक्ति की पराभूमि प्राप्त कर लेता है। मानव शरीर ज्ञान और भक्ति में संपादन होता है।
ये मानव शरीर अति दुर्लभ है, नौका के समान है, भगवत कृपा से सुलभ होता है, अपने पुरुषार्थ से नहीं, गुरु इसका कर्णधार है। इस मन मात्र से ही मैं अनुकूल वायु रूप से उसे प्रेरित करता हूँ। इसे प्राप्त करके भी जितने संसार रूपी समुद्र को पानी किया, वो आत्मघाती कहलाता है। साधक को चाहिए अष्टांग योग अभ्यास शास्त्रों के चिंतन द्वारा धीरे धीरे मन की गति को रोकने का प्रयास करें। इससे सने सने साधन के अनुसार देवाभिमान छूटकर मृत्यु का भय निवृत्त हो जाता है। अपने अधिकार में जो निष्ठा है वही गुण है। मेरे भक्त भक्ति में योगी का योग में अधिकार स्वयं सिद्ध होता है। उसके सारे संशय निवृत्त हो जाते हैं। इस तरह से मुझे अर्पण कर देवे। भक्तों, हरिवंश पुराण की कथा में भगवान ने इस ब्रह्म ज्ञान का भी उपदेश दिया। इस कथा को सुनने से सभी प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। ये तीस दिन की हरिवंश पुराण की सारांश कथा हमने वर्णन करी। जो भक्तजन सिद्धा भक्ति के साथ में सात बार भी इस कथा को सुन लेता है, निसंतानों को संतान, पुत्र प्राप्ति, जिनके शरीर में कष्ट है उनको शरीर रोगों से मुक्ति, सभी प्रकार की कामनाएं पूरी हो जाती हैं। और कथा श्रवण करने के बाद में जिस ब्राह्मण से आप कथा सुन रहे हैं उसको यथाशक्ति दान अवश्य करना चाहिए। और जो भी भक्तजन दक्षिणा देना चाहते हैं, हमारा जो नंबर इस कथा में दिया गया है, जिसमें आप इस नंबर पर जाकर के गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम के द्वारा हमारी सेवा संस्थान को आप जो है सेवा दे सकते हैं। यथाशक्ति सेवा अवश्य दान करें जिससे आपकी मनोकामना पूरी हो, क्योंकि गुरु ऋण अवश्य चुकाना चाहिए। और जो फ़ोन नंबर है गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम नंबर चार बार नाइन है कि double nine double nine seven double four two three five, जो आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो पे भी मिल जाएगा। आप सभी की मनोकामना भगवान बांके बिहारी की कृपा से पूरी हो। भगवान बांके बिहारी की कृपा दृष्टि हमेशा आपके ऊपर बनी रहे, यही हमारा आशीर्वाद है। और भक्तों, अति शीघ्र हम विस्तार से नवपरायण कथाएं भी अपने चैनल के माध्यम से सुनाया करेंगे। और सभी प्रकार की धार्मिक कथाएं सुनने के लिए आप जो कथा सुनना चाहते हैं हमें कमेंट कर दें, हम अपने चैनल के द्वारा सभी प्रकार की धार्मिक कथाएं सुनाया करेंगे। भक्तों, प्राणी अगर भगवान की कृपा करता है, भगवान की कथा श्रवण करता है तो हर प्रकार के कार्य सिद्ध हो जाते हैं। इसमें ना तंत्र मंत्र की जरूरत है, ना टोने टोटके की जरूरत है, ना उपाय की जरूरत है, ना आपको ज़्यादा द्रव्य खर्च करना पड़ता। आप केवल कथा श्रवण करके यथाशक्ति दान करके ही अपनी मनोकामना पूरी करते हैं, कर सकते हैं। आगे की और वीडियो में आपसे मिलते हैं। जय श्री कृष्णा। बोल हरिवंश महापुराण की जय।